धनतेरस और दीपावली पर की जाने वाली खरीदारी और पूजा विधि से जुड़ी बहुत सी मान्यताएं और धार्मिक महत्व होते हैं, जिनके बारे में जानकर आप अपने जीवन में समृद्धि और खुशहाली ला सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन वस्तुओं की जिन्हें धनतेरस और दीपावली के दिन खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। साथ ही हम जानेंगे एक खास फल के बारे में जिसकी पूजा के बिना आपकी दिवाली और धनतेरस की पूजा अधूरी मानी जाती है। इस फल के वृक्ष पर साक्षात मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास होता है और इस फल को लाने से आपके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होगी। इतना ही नहीं, हम यह भी जानेंगे कि एक ऐसी वस्तु है जो सोने चांदी से भी अधिक कीमती मानी जाती है और इसे धनतेरस के दिन घर लाने से आपकी दौलत में 13 गुना बढ़ोतरी होती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ हम आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि इस बार धनतेरस 29 अक्टूबर को है। धनतेरस का दिन खरीदारी के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है और हमारे शास्त्रों में भी इस दिन को विशेष रूप से खरीदारी के लिए शुभ बताया गया है। खासकर सोना चांदी खरीदने की परंपरा तो प्राचीन काल से चली आ रही है। परंतु यहाँ एक सवाल उठता है, जो लोग आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हैं, वे क्या करें? क्या माता लक्ष्मी का आशीर्वाद केवल उन लोगों को मिलेगा जो सोना चांदी खरीद सकते हैं? अगर आप सोना चांदी खरीदने में समर्थ नहीं हैं तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप कुछ छोटे लेकिन महत्वपूर्ण वस्त्र, अनाज या जड़ी बूटी भी खरीद सकते हैं। यह भी बहुत शुभ माना जाता है। उदाहरण के लिए आप थोड़ी मात्रा में गेहूं या धनिया खरीद सकते हैं, जो शास्त्रों के अनुसार आपके घर में समृद्धि और शुभता लाते हैं। महत्वपूर्ण यह है कि आप इस दिन खाली हाथ न रहें और कुछ न कुछ जरूर खरीदें। अब हम बात करते हैं उस वस्तु की जिसे धनतेरस के दिन खरीदना बेहद शुभ माना जाता है, और वह है झाड़ू। झाड़ू को मां लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, क्योंकि यह घर से दरिद्रता और कचरा हटाने का काम करती है। झाड़ू खरीदने का एक विशेष महत्व है, क्योंकि इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। लेकिन ध्यान रखें, आपको प्लास्टिक का झाड़ू नहीं खरीदना है, बल्कि हाथ से गुथे हुए प्राकृतिक झाड़ू को ही खरीदें। इसे धनतेरस के दिन खरीद कर घर के उत्तर दिशा में रखें और इसका इस्तेमाल तुरंत न करें। झाड़ू को विशेष रूप से पूजा के लिए रखा जाना चाहिए और इसका इस्तेमाल कचरा साफ करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। धनतेरस पर चांदी और सोने के सिक्के खरीदना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। चांदी को रजत और सोने को आभा का प्रतीक माना जाता है।
शास्त्रों के अनुसार चांदी माता पार्वती से उत्पन्न होती है और सोना मां लक्ष्मी से। जब आप इन धातुओं को घर में लाते हैं तो यह आपके घर में शक्ति और समृद्धि का संचार करती है। इससे आपके घर में धन और शांति बनी रहती है और शत्रु आपके घर के सदस्यों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। धनतेरस के दिन जड़ी बूटियों की खरीदारी भी अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है। विशेष रूप से धनवंतरी भगवान को प्रसन्न करने के लिए इस दिन औषधीय पौधों की खरीदारी की जाती है। यह मान्यता है कि धनवंतरी भगवान, जो कि भगवान विष्णु के ही अवतार माने जाते हैं, आपकी स्वास्थ्य और समृद्धि के संरक्षक होते हैं। आप धनतेरस के दिन औषधीय पौधों जैसे बच, घोड़ बच या अन्य औषधियों की खरीदारी कर सकते हैं, जिससे आपके घर के सदस्यों का स्वास्थ्य सुरक्षित रहे और बीमारियां दूर हों। धनतेरस और दिवाली के दिन नए वस्त्र खरीदने का भी विशेष महत्व है। यह शास्त्रों में माता लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए किया जाता है। नए वस्त्रों को खरीदना एक प्रकार से लक्ष्मी को घर में बुलाने का प्रतीक माना जाता है। यह आपकी जीवन शैली में शुद्धता और नई शुरुआत का संकेत होता है और इसे लक्ष्मी का रूप माना जाता है। अब हम आते हैं उस खास फल पर जिसके बिना आपकी धनतेरस और दीपावली की पूजा अधूरी मानी जाती है। यह फल है गूलर का फल। गूलर के वृक्ष पर साक्षात माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास माना जाता है। यह वृक्ष शास्त्रों में बहुत ही पवित्र और शुभ फल देने वाला माना जाता है। इस वृक्ष से जुड़े कई धार्मिक कथाएं भी हैं, जिसमें बताया गया है कि भगवान नरसिंह ने इस वृक्ष को वरदान दिया था कि जिस किसी के घर में यह फल होगा उसकी गरीबी का नाश हो जाएगा। धनतेरस और दीपावली के दिन गूलर का फल लाना बेहद शुभ माना जाता है। इसे लाने के लिए आपको विशेष रूप से तैयार होना होगा। सबसे पहले एक लोटा जल और एक लाल कपड़ा लेकर गूलर के वृक्ष के पास जाएं। वहां पर जल अर्पित करें और वृक्ष से प्रार्थना करें कि हे वृक्ष, हे मां लक्ष्मी, हे भगवान विष्णु, कृपया मुझे इस फल को घर ले जाने की अनुमति दें। इसके बाद 5 गूलर के फल को लाल कपड़े में बांधकर घर ले आएं। ध्यान रखें कि इसे चुपचाप और श्रद्धा से लाना चाहिए ताकि कोई इसे देख न सके। इसे घर में एक पवित्र स्थान पर रखें जहां यह पूरे साल तक रखा रह सके। दोस्तों, धनतेरस और दीपावली केवल त्योहार ही नहीं, यह हमारे जीवन में समृद्धि, स्वास्थ्य और सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने वाले महत्वपूर्ण दिन है। इन दिनों पर की जाने वाली खरीदारी और पूजा से हमारे जीवन में सकारात्मक बदलाव आ सकते हैं। इसलिए इस धनतेरस और दीपावली पर इन विशेष वस्तुओं को खरीदना न भूलें और अपने जीवन में सुख समृद्धि का स्वागत करें। अगर आपको हमारी यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस महत्वपूर्ण जानकारी से लाभ उठा सकें। धन्यवाद।